डॉक्टर माहेश्वरी जी नमस्कार। जी नमस्कार। आप पूछिए अमित जी, क्या प्रश्न आप पूछना चाहते हैं? डॉक्टर माहेश्वरी जी, मैं ये पूछना चाहता हूँ, मैं एक बिज़नेस करना चाहता हूँ, लेकिन मेरे साथ प्रॉब्लम क्या है कि मेरे को बिज़नेस का एक्सपीरियंस नहीं है, मुझे बिज़नेस की कोई नॉलेज नहीं है। दूसरा, मेरे पास पैसा भी नहीं है कि मैं पैसा लगा के बिज़नेस करूँ। तो क्या ऐसा भी संभव है कि बिना पैसे के और बिना एक्सपीरियंस के बिज़नेस का शुभारंभ किया जा सके? क्योंकि हमारे साथ प्रॉब्लम क्या है कि हमारे पेरेंट्स में भी कोई बिज़नेस नहीं कर रहा और दूर दूर तक कोई रिश्तेदारी में भी बिज़नेस नहीं कर रहा। तो ऐसे में बिज़नेस की नॉलेज मैं कहाँ से लूँ और बिना पैसे के बिज़नेस कैसे शुरू करूँ, इस बारे में आप बताइए। देखिए अमित जी, बहुत अच्छा प्रश्न आपने पूछा है। आज बहुत सारे युवा साथी ऐसे हैं या बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो बिज़नेस करना चाहते हैं, लेकिन उनके पास बिज़नेस का अनुभव भी नहीं है और पैसे भी नहीं है। ऐसे में वो क्या करें, बहुत अच्छा प्रश्न है। देखिए, क्या आपने बिज़नेस की मारवाड़ी स्ट्रेटेजी के बारे में सुना है? एक मारवाड़ी बिज़नेस का शुभारंभ कैसे करता है, अगर आप इस बात को समझ जाए ना तो शायद आपको आपके सवाल का जवाब मिल जाएगा। मारवाड़ी क्या करता है, वो जिस इंडस्ट्री में काम करना चाहता है उस इंडस्ट्री में सबसे पहले रिसर्च करता है कि कौन-कौन सी कंपनीज हैं, कौन-कौन से प्रोडक्ट्स हैं, क्या-क्या सर्विसेज हैं, उनके प्राइजेस क्या हैं, उनका बायर किस तरह का है और प्राइस में कितना प्रॉफिट ऑफ मार्जिन होता है, रॉ मटेरियल कहाँ से मिलता है। ये सारा स्टडी करने के बाद ना वो बिजनेस का शुभारंभ नहीं करता। उसके बाद वो करता है उस इंडस्ट्री में 10-12 क्लाइंट्स को सर्च करता है, 10-12 कंपनीज को सर्च करता है और उन कंपनीज में रिज्यूम देता है। रिज्यूमे देने के बाद वहाँ पर इंटरव्यू में जाता है और इंटरव्यू में जो भी कंपनी उसको सिलेक्ट कर लेती है वो उस कंपनी में ज्वाइन कर लेता है और ज्वाइन करने के बाद उस कंपनी में वो अपनी बेस्ट सर्विसेज देता है। आपने देखा होगा कि बहुत बार ये कहा जाता है कि भाई लोग जो होते हैं ना वो मल्टी टैलेंटेड होते हैं पर मल्टीटास्किंग नहीं हो सकते। यही बात मारवाड़ी पर भी लागू होती है। वो मल्टी टैलेंटेड तो होता है पर मल्टीटास्किंग नहीं होता, लेकिन उसके बावजूद भी वो अपने ओनर को अपने ऊपर आश्रित कर लेता है। और आश्रित कैसे कर लेता है, वो किसी भी काम के लिए मना नहीं करता। ज़्यादातर सामान्य एम्प्लॉय के अंदर क्या हैबिट होती है कि उसको एक काम कहा जाए ना तो वो कर लेता है, दूसरा काम कहते कहते ये मेरे जॉब प्रोफाइल का वर्क नहीं है, इसीलिए वो व्यक्ति कभी भी कंपनी का खास एम्प्लॉय नहीं बन पाता। लेकिन मारवाड़ी क्या करता है, उसका मालिक उसको जो भी काम करता है वो काम करने के लिए कभी मना नहीं करता, काम को सीखता है, समझता है, मतलब इतनी सर्विसेज देता है अपने ओनर को कि उसका ओनर उस पर डिपेंडेड हो जाता है। और धीरे धीरे पूरी इंडस्ट्री के बारे में जब वो समझ जाता है तो जॉब करते करते पार्ट टाइम में वो बिजनेस करना शुरू कर देता है। और पार्ट टाइम कैसे, भाई जॉब के 8 से 10 घंटे वो काम करता है तो रोज़ाना 3 से 4 घंटे ऐसे होते हैं जिसमें वो अपना बिजनेस कर सकता है। धीरे धीरे काम की सारी नॉलेज इकट्ठी करता है और उसके बाद में जब वो अपने पार्ट टाइम से बहुत अच्छी अर्निंग कर लेता है, क्योंकि पार्ट टाइम में केवल वो का टाइम नहीं है जो उसने अपने ऑफिस आवर से बचाया है, इसके अलावा वो भी एक्स्ट्रा टाइम है जो ऑफ डे उसके पास होते हैं। ऑफ डे में पूरे दिन काम करता है, 8-8 घंटे 16-16 घंटे काम करता है। और उसके बाद में जब उसकी अर्निंग इतनी हो जाती है कि सैलरी से अच्छी हो जाए तो धीरे धीरे 80-20 का प्रिंसिपल वो अप्लाई कर देता है। 80-20 के प्रिंसिपल में क्या होता है कि उसकी जो 20% प्रोडक्टिविटी है ना, उससे जब इनकम सैलरी के बराबर हो जाती है तब वो अपनी जॉब छोड़ देता है। और जॉब छोड़ने के बाद भी अपने मालिक को नहीं छोड़ता, वो उनको बताता है कि सर मैं इस इंडस्ट्री में काम करना चाहता हूँ, मुझे आपका आशीर्वाद चाहिए, मुझे आपकी गाइडलाइंस चाहिए, मुझे आपका सपोर्ट चाहिए, अगर आप चाहें तो मैं आपके साथ मिलकर भी बिजनेस कर सकता हूँ। तो ये ऑफर जब वो अपने मालिक को देता तो कई बार वो मालिक उसके या तो अपने साथ काम कर लेता है या उसको काम करने में कभी सपोर्ट करने से मना नहीं करता। तो इसका फ़ायदा क्या होता है कि उसको पहले तो ट्रेनिंग मिल गई पूरी, उसके बाद उसको मार्केट की पूरी नॉलेज मिल गई, प्रोडक्ट की पूरी नॉलेज मिल गई, और उसने सारे के सारे काम किए, मल्टीटास्किंग किया, तो इसकी वजह से उसकी नॉलेज एनहांस हो गई।
और उसने अपने मालिक को अपने साथ रखा, जिसकी वजह से मेंटोरशिप भी उसको मिल गई। तो मारवाड़ी क्या करता है कि धीरे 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 जॉब करने के बाद अपने बिजनेस का एस्टेब्लिशमेंट कर लेता है और जब उसकी अर्निंग अच्छी हो जाती है तो फुल फ्लैश उस बिजनेस में लग जाता है। सर बहुत अच्छे से आपने मुझे बताया कि भाई किस तरह से मुझे ये सारा काम करना है। अब सर मेरा जो प्रश्न है वो ये है कि ये जो बात आपने मुझे बताई ना, मुझे समझ में तो आ गई कि भाई मुझे मारवाड़ी की तरह काम करना है और धीरे धीरे जॉब के साथ पैसा अर्निंग करते करते अपने बिजनेस का शुभारंभ करना है। मेरा आपसे एक रिक्वेस्ट है माहेश्वरी सर कि मेरे को ना स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ भाई, पहला स्टेप आपको ये करना है, दूसरा स्टेप ये करना है, तीसरा स्टेप ये करना है, चौथा स्टेप ये करना है। जब आप मुझे स्टेप बाय स्टेप बता देंगे ना तो मैं बातों को अच्छे से समझ जाऊंगा और ठीक तरीके से इंप्लीमेंट करके बिजनेस का शुभारंभ कर लूंगा आपकी गाइडलाइन से। देखिए बहुत अच्छे तरीके से आपने पूछा है। आप अगर बात को अच्छे से समझ गए ना तो मैं आपको स्टेप्स में डिफाइन कर देता हूँ, क्योंकि आपने कहा सर स्टेप्स बता दीजिए। तो सबसे पहला स्टेप है, जिस भी इंडस्ट्री में आप काम करना चाहते हैं उस इंडस्ट्री के बारे में अमित जी आप अच्छे से सर्च कर लीजिए। सर्च करने के बाद उस इंडस्ट्री में बायर कहाँ है, सप्लायर कहाँ है, वेंडर कहाँ है, मेटल कहाँ से मिलता है, सारा सर्च करने के बाद दूसरा जो स्टेप है ना, उस कंपनी में, उस इंडस्ट्री में जो जो कंपनीज हैं उनके यहाँ पर अपना रिज्यूमे सबमिट कीजिए, वहाँ इंटरव्यू के लिए जाइए और जो भी आपको इंटरव्यू में सिलेक्ट कर ले उनके साथ मिलकर काम करना शुरू कर दीजिए। और तीसरा स्टेप, कभी भी किसी भी काम को करने से मना ना करें। जो भी काम आपका ओनर आपको बोल रहा है उस काम को निरंतर प्रगति की ओर ले जाने के लिए हमेशा अग्रसर रहें और पूरे शिद्दत से उस काम को करें। नेक्स्ट जो स्टेप है, आपके पास जो आठ घंटे का दस घंटे का ड्यूटी टाइम है, उसके अलावा चार से छः घंटे आपके पास और बचते हैं। उन चार से छः घंटे का जो समय है उस समय को हंड्रेड परसेंट डेडिकेशन के साथ अपने बिजनेस का शुभारंभ करने पर लगाएं। और जो आपने सैलरी से इनकम कमाई है एक महीने, दो महीने, तीन महीने की, उसको वहाँ पर इन्वेस्ट करना शुरू करें। धीरे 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 आपको एक स्मॉल स्केल बिजनेस सेट होना शुरू हो जाएगा। और जब आपका ऑफ डे हो तो ऑफ डे में हंड्रेड परसेंट टाइम डिवोट करें अपने बिजनेस के लिए। आपके पास बारह से चौदह घंटे, सोलह घंटे होते हैं ऑफ डे वाले दिन, और ऑफ डे वाले दिन जब अपना टाइम डिवोट करते हैं तो आप अच्छे से एक स्मॉल स्केल बिजनेस में रेवेन्यू जनरेट कर लेंगे जिसको आप पार्ट टाइम कर रहे हैं। और बाद में जब आपका वो पार्ट टाइम बिजनेस अच्छे से सेट हो जाए तो अपने मालिक की स्वीकृति के साथ उस बिजनेस का शुभारंभ फुल फ्लैश करना शुरू कर दें। और यहाँ पर आपको आपके जो ओनर है वो हर तरह से सपोर्ट करेंगे। क्यों? क्योंकि आपने एक तरह से उनको डिच नहीं किया, उनको धोखा नहीं दिया है ना। आपने उनकी सपोर्ट से, उनकी मार्गदर्शन से काम का शुभारंभ किया है। अगर वो आपके साथ काम नहीं करेंगे ना, उसके बाद भी आपको सपोर्ट और सर्विसेज ज़रूर देंगे। आप कहीं भी अटक जाएंगे, आपकी मेंटोरशिप करेंगे और आपको हमेशा आपका साथ देंगे। तो ये स्टेप्स आपको अपनाने हैं। इस तरीके से अगर आप काम करते हैं तो आप आसानी से अच्छे से बिजनेस एस्टेब्लिश कर सकते हैं। सर मेरा ये प्रश्न है, आपने मुझे बहुत अच्छे से बताया, मैं सारे स्टेप्स को भी समझ गया, लेकिन मेरे साथ प्रॉब्लम क्या है, मैं जहाँ भी जॉब करता हूँ ना फुल डेडिकेशन के साथ करता हूँ। आठ से दस घंटे की मेरी जॉब होती है और जॉब में आठ दस घंटे डिवोट करने के बाद ना सर मैं सच में इतना थक जाता हूँ कि मुझे घर पे अगर मम्मी ये कह देना कि बेटा ये मार्केट से सामान ले आओ, तो मेरे अंदर इतनी हिम्मत भी नहीं होती कि मैं ऐसा कर पाऊँ। अब मैं अपनी एनर्जी को कैसे बढ़ाऊँ और कैसे आठ से दस घंटे काम करने के बाद तीन चार घंटे की अपनी एफिशिएंसी को बढ़ाऊँ, और ऑफ डे में तो मैं चाहता हूँ पूरा आराम करूँ, तो ऑफ डे में मैं काम करना शुरू करूँ तो उसके लिए मुझे क्या स्टेप्स अपनाने चाहिए?
अमित जी देखो, आपने कहा कि भाई मैं आठ से दस घंटे जहाँ भी जॉब करता हूँ, जॉब करते करते मैं बहुत थक जाता हूँ। तो मेरी एक बात को ध्यान से आप समझ लीजिएगा, दुनिया में वही व्यक्ति सफल होता है जो अपने कंफर्ट जोन से बाहर आता है। आप आठ दस घंटे जॉब करते हैं और थक जाते हैं ना, तो उसके बाद आपको अपनी एफिशिएंसी को बढ़ाना होगा। आप दो चार घंटे और एक्स्ट्रा ऐसे निकालें जिसमें आप काम करने लगें, और जब वो आपकी हैबिट में आ जाए ना, फिर दो चार की जगह चार छः घंटे निकालें। और ऑफ डे जो होता है ना, ऑफ डे में ना पूरे दिन आराम नहीं होता। अगर आप सुबह दो तीन घंटे भी रिलैक्स कर लेते हैं ना, तो उसके बाद पूरे दिन का जो शेड्यूल है वो आपका रिफ्रेश हो जाता है, और उसमें पूरी शिद्दत से अपने बिजनेस को डेवलप करने पर ताकत लगाएं। और कई कुछ एक फ्रीलांसर्स को भी अपने साथ जोड़ लें, ताकि वो आपको आपके जब आप जॉब पर हो ना उसके समय पर भी वो आपको आपके बिजनेस में सपोर्ट करते रहें। तो आपको कंफर्ट जोन से बाहर तो आना पड़ेगा। कंफर्ट जोन से बाहर आएंगे तभी आप एक बेहतर बिजनेस बिल्ड कर पाएंगे। क्योंकि आपने देखो ये सबसे पहली बात कही कि भाई मेरे पास अनुभव नहीं है, तो अनुभव के लिए आपको आठ से दस घंटे अपनी जॉब पर लगाने पड़ रहे हैं। आपके पास पैसे नहीं है तो आप बिना पैसे के भी काम कैसे कर रहे हैं कि जो सैलरी आप कमा रहे हैं उसका कुछ परसेंट वहाँ डिवोट कर रहे हैं, और धीरे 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 वो अमाउंट आपका बढ़ता जा रहा है। तो आपको ये ध्यान रखना होगा कि आपको अपने कंफर्ट जोन से बाहर आना है, क्योंकि आपके पास पैसे भी नहीं है, आपके पास एक्सपीरियंस भी नहीं है और बिजनेस आप करना चाहते हैं। तो जब आप कंफर्ट जोन से बाहर आएंगे तभी आप सब कुछ ठीक तरीके से कर पाएंगे। सर बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं मैं, आपने बहुत वैल्यूएबल गाइडेंस मुझे दी है, क्योंकि मैं इस चीज़ को लेके बड़ा परेशान था, यार पैसे हैं नहीं, बिजनेस करना चाहता हूँ, अनुभव है नहीं, करे क्या। आपकी गाइडलाइंस को मैं ज़रूर फॉलो करूँगा सर, और आज से ही मैं इस काम पर जुट जाऊँगा कि भाई सबसे पहले मैं डिसाइड कर लूँ कि मुझे किस इंडस्ट्री में काम करना है, और जिस इंडस्ट्री में मुझे काम करना है ना उसके बारे में सारी रिसर्च करने के बाद मैं सभी कंपनीज में अपना रिज्यूमे दूंगा, और रिज्यूम देने के बाद जो भी मुझे जॉब के लिए बुलाएगा ना और कितनी भी मेहनत मुझसे कराए, मैं करने के लिए तैयार रहूँगा और कभी उनको मना नहीं करूँगा। Thank you Amit ji. अगर आपको ये बात अच्छे से समझ में आई तो मेरा आपसे यही कहना है कि तुरंत इस बात को इंप्लीमेंट करें और आज ही से इंडस्ट्री को सर्च करना शुरू कर दें और जॉब के लिए कहीं ना कहीं अप्लाई ज़रूर करें, ताकि आप अपने काम का शुभारंभ पहले दिन से ही कर दें। तो फ्रेंड्स, इसके अलावा आपके मन में भी अमित जी की तरह कोई भी प्रश्न है तो वो प्रश्न आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। आने वाले Videos में आपके सवाल का जवाब हम आपको ज़रूर देंगे। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय Bharat. Thank you Amit ji. Thank you sir.